तो आज की वीडियो में हम ट्रांस्पांट करने वाले हैं मैक्सी कपिटोनिया प्लांट को यह एक फ्लावरिंग प्लांट होता है और इसको ऐसे कलर के फूल लगते हैं और जब तक इस एरिया में धूप रहती है तब तक यह अच्छी तरह किसे खिले हुए होते हैं और जब इस एरिया से दूप चली जाती है तो यह एतर डीले डाले से इनकी हो जाती ही वरना यह बहुत ही अच्छी खिले वे रहते हैं तो यह देखें और यह बस बहुत थोड़े टाइम के लिए होते हैं फूल सिर्फ एक दिन के लिए फूल होते हैं उसके बाद यह नीचे गिर जाते हैं तो आज हम इसको ट्रांस्प्लांट करेंगे इसके लिए जो जगा है वो बहुत कम पढ़ गई है यह देखें इसकी रूट्स ड्रेनेज होल से भार आ रही है तो हम इसे ट्रांस्प्लांट करते हैं यह देखें एक फूल नीचे भी गिर गया तो ऐसा यह किरते र तो इसको हम ट्रांस्प्लांट करेंगे इस बड़े गमले में जिसमें एक ड्रेनेज होल है तो चले इसे ट्रांस्प्लांट करते हैं तो पहले इसके ड्रेनेज होल में एक स्टोन हम लगा देते हैं और उसके बाद हम सॉयल मिक्स डालेंगे और यह सॉयल एकदम नॉर्मल गार्डन सोयले, इसके लिए मैं कोई भी कमपोस्ट यूज नहीं कर रहा हूँ, जो भी पहले कि इस मिट्टी में कमपोस्ट होईगी, वो होईगी तो पता नहीं, और ना मैंने इसमें कोई भी, उपर इसके कोई कमपोस्ट एड नहीं करी है, तो थोड़ा सा हम पहले एक पानी भी पानी भी नहीं दिया, ताकि आसानी से रूड़ बॉल इसका निकल जाए, और ओफुल निकलना चाहिए, तो थोड़ी मैंनत करने के बाद, ये इसका रूड़ बॉल अच्छे से निकल चुका, और इसकी रूड़ सब सामने सामने देख सकते कितनी इसकी रूड़ रॉट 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 रॉ कि उतो कि लουνित को dewागवा नवादा है बाइक है ईत्यू कहोंई नट्माड़ा है कि जका पुट सित्क पलाभ रख बहुत हुईं। तो हमने इसे ट्रांस्परांट कर दिया है यह देखें तो मैंने इसे ट्रांस्परांट कर दिया है अब हम बात कर लेते हैं इसे कब ट्रांस्परांट करना चाहिए तो अगर आपको experience है ट्रांस्परांट करने का तो आप इसे किसी भी मौसम में ट्रांस्परांट कर सकते हैं और अगर आपको experience नहीं है तो मैं प्रेफर करता हूँ कि आप इसे बारिश के मौसम में ही ट्रांसپलांट करें और अभी जून का महीणा चल रहे है अब पता है जून के महीणामें कितनी गर्मी होती है थो एल्यूह को इस बाशल्प्रेसि ब्लन्ट सेंशे नहीं कर पाता तो अगर आपको कि आपको सकते हैं तोकि आपने फूल जो आप देख रहे हैं ये कली उाईंगे तो चली अगर आपको ये वीडिया अच्छी लगे तो प्लीज लाइक चैनल को नीचे सब्सक्राइब करना ना भूले तो मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंटे केर